पार्टी के कातर माता मंदिर परिसर में सोमवार को आदिवासी समाज ने गाउव प्रमुखों की समीक्षा बैठक हुई इसमें समाज की प्रथा देजा शादी का खर्चा पिछले दिनों सीमित किया था उस पर विस्त्रित समीक्षा की पटेल, पुजारा, वार्ती, पंच, सरपंच, जनपत, सदस्य, चौकिदार व गाउव दाहला बैठक में शामिल हुए समीक्षा बैठक में कोटवाल और तर्वी समाज भी पहुचा उन्होंने शादी का खर्चा सीमित किया आदिवासी बारिला, विलाला समाज में जो शादी का खर्चा तैक किया है उसी खर्चे को कोटवाल और तर्वी समाज ने भी शादी में लेने का तैक किया हरसेन जम्रे ने बताया कि शादी का खर्चा सीमित करने के बाद भी गावों में कुछ लोग मनमर्जी से शादी का खर्चा ले रहे थे जिसे गठित सीमित ने पिछले दिनों वापस लोटाया था अब किसी भी तरह से समाज के बनाए गए नियमों का उलंगन नहीं किया जाएगा समिती हर गाव में नजर बना कर रखेगी सूचना मिलती ही ततकाल समिती सदस्य मौके पर पहुँच कर मामले को सुझाने का काम करेगी आज यह साथ तारीक को हम पठल संग की बेठक रखी गई जो समाज में हमने 22 तारीक को तई किया था साधी का खर्चा उसको लेके कई जगे दिक्कत आ रही थी उसको लेके आज बुदी में बेठे थे तो यह तो जो बंड में एक साधी रुक्वी थी ज्यादा दोहेज ले ल अभी मिलके सदेशय गण भी थे दूसरा यह एक बुदी की साधी थी उसको भी कल तई किया है तो लड़की नाबालिक चली गई थी उसको भी 25,000 दे के वापस बाप के सपरत किया गया एसे हम कई साधी का खर्चा किया गया और लड़की भी वापस दिया गया तो हमारी समा समाज की हम आतरमाता बुदी में व्लाग इससरी बैठा काजिन किया गया इसमें साधी के खर्चा संबंदी बैठा रहके गई और समाज के लोगों ने अपनी उपरसी दर्जी की और सबने सर्व समाथी से नेने लिया जो साधी खर्चे 70,000 रुपे लेने का मतलब तही किया है यदि समाज कोटवाल समाज के यदि कोई वेक्ति जो कमेटी का नेने नहीं मानता है तो उसके खिलाब कारवाई के लिए सबसे फेले तो हमने थाना परवारी को आविदन दिया है वो हमारी शिकायत कोई वेक्ति शिकायत लेके आता है तो पहले वो जाज करेंगे देखे करेंगे उसके बाद ही नहीं मानता है तो इसके खिलाब कारवई को